Hello Students, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन का पहला चैप्टर Number System, और Number System के सीरीज में ये हमारा टेंथ वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन से। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो हमने किया था वो आपको आना चाहिए। ठीक है, अगर आपने वो क्वेश्चन नहीं देखा है तो प्लीज़ पिछले वीडियो के लास्ट में उस क्वेश्चन को सॉल्व किया हुआ है, उस वीडियो को आप देखिए, उसके बाद ये समझ में आएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक्स का वैल्यू दिया हुआ है और हमें ये प्रूव करके दिखाना है। ठीक है, x का वैल्यू हमारे पास है और ये प्रूव करके दिखाना है कि this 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 equal to zero. ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, x cube. तो अगर x के वैल्यू को हम डायरेक्ट यहाँ पे उठा के पुट कर दें, फिर उसका क्यूब करें, फिर यहाँ पे उस x के वैल्यू को पुट करके क्यूब करें या स्क्वायर, तो ये क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि अगर x दिया हुआ रहता है तो हम लोग इस वैल्यू को कैसे फाइंड करते हैं, इस वैल्यू को कैसे फाइंड करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इस वैल्यू को अलग से कैलकुलेट कर लेंगे, इस वैल्यू को अलग से कैलकुलेट कर लेंगे और इस वैल्यू को अलग से कैलकुलेट करके इस इक्वेशन में यहाँ पे पुट कर देंगे। ठीक है, तो इस पूरे का वैल्यू हमें प्रूव करके लाना है जीरो, तो देखते हैं जीरो आता है कि नहीं। ठीक है, तो देखो x का वैल्यू दिया हुआ है, तो हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है कि मैं फिर से बोल रहा हूँ कि इस वीडियो को समझने के लिए आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन समझा हुआ होना ज़रूरी है। उस क्वेश्चन में मैंने एक्सप्लेन कर दिया था पूरा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। X का वैल्यू दिया हुआ है तो सबसे पहले हम वन बाई एक्स कैलकुलेट कर लेते हैं। तो x का वैल्यू अगर ये है five minus root twenty one by two, तो वन बाई एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ पे x का वैल्यू दिया हुआ है तो हम वन बाई एक्स निकाल रहे हैं, मतलब x को रेसिप्रोकल कर रहे हैं। तो अगर x का ये वैल्यू है तो वन बाई एक्स का क्या वैल्यू हो जाएगा, two upon five minus root twenty one. ये आ गया वन बाई एक्स का वैल्यू। ठीक है, अब देखो डिनोमिनेटर में रूट का साइन है तो हम इसको रैशनलाइज कर लेंगे। तो one by x equal to two upon five minus root twenty one into five plus root twenty one by five plus root twenty one. ठीक है, एक सेकेंड। ठीक है, तो ये क्या हो गया, one by x equal to two five plus root twenty one divided by, देखो यहाँ पे न्यूमरेटर न्यूमरेटर मल्टीप्लाई हो गया और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे फॉर्मूला फिट हो रहा है a minus b a plus b का, तो ये क्या हो जाएगा फाइव का स्क्वायर माइनस रूट ट्वेंटी वन का स्क्वायर। तो ये हो गया one by x equal to two bracket में five plus root twenty one divided by five का स्क्वायर हो गया twenty five minus root twenty one का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी वन। तो वन बाई एक्स का क्या वैल्यू आ गया, टू ब्रैकेट में five plus root twenty one divided by twenty five minus twenty one हो गया फोर और टू से ही कट जाएगा टू बार में। तो वन बाई एक्स का क्या वैल्यू मिल गया हमें, तो वन बाई एक्स का वैल्यू आ गया five plus root twenty one by two, ठीक है। तो x का वैल्यू दिया हुआ था five minus root twenty one by two और वन बाई एक्स का क्या वैल्यू आ गया five plus root twenty one by two, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहला काम हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो बोर्ड पे जगह कम है, हम इसका <clears throat> हमें वन बाई एक्स का वैल्यू मिल गया। अब कैसे मिला इसको हम इरेज कर देते हैं, ठीक है। तो ये आ गया वन बाई एक्स का वैल्यू, यहाँ पे हम लिख लेते हैं इसको one by x equal to five plus root twenty one by two, ठीक है। तो अब हमारे पास वन बाई एक्स का वैल्यू अवेलेबल है। अब देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको फाइंड करेंगे x plus one by x को। Now x plus one by x, तो x का वैल्यू हमारे पास है, x का वैल्यू क्या दिया हुआ है five minus root twenty one by two plus one by x. One by x का क्या वैल्यू आया है, ये वैल्यू आया, तो वन बाई एक्स के प्लेस पे हम इसको पुट कर देंगे five plus root twenty one by two. अब अगर देखो यहाँ पे दोनों दोनों टर्म का क्या हुआ, डिनोमिनेटर सेम हो गया, डिनोमिनेटर सेम हो गया तो दोनों का एलसीएम भी टू हो जाएगा, तो न्यूमरेटर वाले पार्ट को हम लोग ऐड कर लेंगे five minus root twenty one plus five plus root twenty one. तो यहाँ पे क्या हो गया, minus root twenty one plus root twenty one cancel हो गया, फाइव प्लस फाइव ये हो गया टेन बाई टू, तो टेन बाई टू कट के क्या आ जाएगा फाइव, यानी इस x plus one by x का वैल्यू मिल गया। तो अब इसी के हेल्प से हम लोग इसको भी फाइंड करेंगे और इसको भी फाइंड करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये आ गया x plus one by x का वैल्यू मिल गया हम लोग को फाइव। नाउ अब ये कैसे मिलेगा, तो हम इसको x plus one by x का होल स्क्वायर अगर हम करेंगे, x plus one by x का वैल्यू हमारे पास है फाइव अवेलेबल है। अगर हम स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दें, ठीक है, तो ये हो जाएगा x plus one by x का होल स्क्वायर इक्वल टू फाइव का स्क्वायर, तो ये हो गया x square plus one by x square plus two into x into one by x equal to five का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव। ये हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें x square plus one by x square का वैल्यू चाहिए, और ये x square plus one by x square का वैल्यू कहाँ से आएगा, ये चीज़ हमें कहाँ से मिलेगा। तो अगर हम इसको होल स्क्वायर करते हैं और होल स्क्वायर करके जब हम ब्रेक करेंगे तो उसमें हमें पता है कि ये वाला टर्म मिलता है, ठीक है। तो ये हमें अपने से सोचना होगा, ठीक है, और अपने से भी सोचने वाली कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर पिछला क्वेश्चन आपने किया हुआ हो, पिछला क्वेश्चन आपने देखा हुआ है, तो आपको ये चीज़ देखते ही दिमाग में तुरंत आ जाएगा कि अरे ये वाला वैल्यू हमें कहाँ से मिलेगा, ठीक है। ये इसको कैसे खोजा जाता है, कभी भी आगे भी फ्यूचर में भी कभी भी आपको अगर बोला जाएगा find x square plus one by x square, तो आपके दिमाग में तुरंत क्या बात आएगा कि पहले कहीं से x plus one by x को खोज लो, और जब x plus one by x का वैल्यू मिल जाएगा तो उसका जो भी वैल्यू होगा उसको स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देना, तो वहां से हमें x square plus one by x square का वैल्यू मिल जाता है, ठीक है।
तो अब ये क्या हो गया, x square plus one by x square plus, यहाँ पे तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, बचा plus two equal to twenty five, तो ये टू उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो x square plus one by x square equal to twenty three. तो हमें x square plus one by x square का वैल्यू भी मिल गया। अब हम इसको फाइंड करते हैं, तो ये कहाँ से मिलेगा, फिर x plus one by x का वैल्यू हमारे पास है, x plus one by x का वैल्यू है फाइव। तो अगर हम क्यूबिंग बोथ साइड कर देंगे, जैसे यहाँ पे हम लिख लेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो सिमिलरली यहाँ पे हम लिखेंगे क्यूबिंग बोथ साइड, तो ये क्या हो जाएगा x plus one by x का होल क्यूब इक्वल टू फाइव का क्यूब। तो x plus one by x का होल क्यूब, आपको a प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा x cube plus one by x cube plus, अच्छा क्लास नाइन में ही हम लोग पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं और ये जो फार्मूला a प्लस बी का होल क्यूब शायद क्लास एट में नहीं है, ये अभी नाइन क्लास में आगे आएगा, जब हम फैक्टराइजेशन टॉपिक पढ़ेंगे वहाँ पे आएगा a प्लस बी का होल क्यूब। तो आपको अगर नहीं पता है तो आप ये समझ लो, a प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus three a b bracket में a प्लस बी, और a माइनस बी का अगर होल क्यूब होगा तो ये होता है a cube minus b cube minus three a b bracket में a माइनस बी, ठीक है। आप इसको लिख लो, इस फॉर्मूले को मेमोराइज कर लेना। तो यहाँ पे देखो x cube plus one by x cube, ये a प्लस बी का होल क्यूब था तो ये हो गया a cube plus b cube plus three into x into one by x और ब्रैकेट में x plus one by x equal to one twenty five. देखो क्या हुआ, ये a प्लस बी था तो a cube plus b cube plus three a b bracket में a plus b equal to five का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव। देखो तो हमें जो फाइंड क्या करना था, x cube plus one by x cube का वैल्यू फाइंड करना था, वो हमें दिख रहा है कि यहाँ पे आ गया, मिल जाएगा अब हमें। तो इसको तो एज इट इज रहने दो, x cube plus one by x cube plus ये एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, three into x plus one by x. तो देखो x plus one by x का वैल्यू क्या है फाइव, तो उसके प्लेस पे लिख दो फाइव इक्वल टू वन twenty five. तो x cube plus one by x cube ये हो गया फाइव थ्री जा फिफ्टीन, और फिफ्टीन उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो वन ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन क्या हो जाएगा वन हंड्रेड टेन। तो हमें x cube plus one by x cube का वैल्यू मिल गया और x square plus one by x square का वैल्यू मिल गया और x plus one by x का वैल्यू भी मिल चुका है फाइव। तो अब हम इसमें ये तीनों के वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे और प्रूव करके लाना है, प्रूव करके दिखाना है कि इसका वैल्यू जीरो आएगा। तो देखते हैं जीरो आता, आता है कि नहीं, ठीक है।
क्या था ये, 23 था ना यहाँ पे, ठीक है। Now x cube plus one by x cube minus five x square plus one by x square plus x plus one by x, ठीक है। तो देखो x cube plus one by x cube का वैल्यू आया 110, तो इसके प्लेस पे हम लिख देते हैं 110 minus five into x square plus one by x square का वैल्यू आया था 23 इंटू ट्वेंटी थ्री हो गया, plus x plus one by x उसका वैल्यू था 5, तो उसके प्लेस पे लिख दो 5। तो ये हो गया 110 प्लस 5, ये हो गया 115, और माइनस ट्वेंटी थ्री इंटू फाइव ये भी हो गया 115, तो आ गया जीरो। ये हमें प्रूव करके लाना था, तो जीरो आ गया, तो ये प्रूव हो गया हमारा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन नंबर 15 है, इसके बाद ये था क्वेश्चन नंबर 14, 15 देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर 15 में दिया हुआ है x का वैल्यू दिया हुआ है root two plus one by root two minus one, ठीक है, और y का वैल्यू दिया हुआ है root two minus one by root two plus one, और फिर पूछा जा रहा है हमसे find the value of x square plus y square plus x y, इसका वैल्यू फाइंड करना है। तो देखो आपके पास क्या ऑप्शन है, x का वैल्यू दिया हुआ है, डायरेक्ट x के प्लेस पे x का वैल्यू पुट कर दो, उसका स्क्वायर कर लो, y का वैल्यू दिया हुआ y के प्लेस पे y का वैल्यू पुट करके स्क्वायर कर लो, और यहाँ भी, ठीक है, सॉल्व करोगे आ जाएगा, लेकिन ये तरीका थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। अगर हम थोड़ा सा इसको दिमाग लगाएं तो हम इसको आसानी से कर सकते हैं। कैसे, देखो सबसे पहले तो x का जो वैल्यू दिया हुआ है वो डिनोमिनेटर में रूट है, तो x को रैशनलाइज करके x के वैल्यू को सिंपल बना लो, y के वैल्यू को भी रैशनलाइज करके सिंपल बना लो, ठीक है। देखो तो x का वैल्यू दिया हुआ है root two plus one by root two minus one, इसको हम रैशनलाइज कर लेते हैं। यहाँ डिनोमिनेटर में माइनस साइन है तो इसको हम लोग लिख लेते हैं root two plus one by root two plus one. तो देखो क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में दोनों सेम सेम हो गया, तो ये हो गया रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में फॉर्मूला फिट हो गया a minus b a plus b, तो ये हो गया रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। तो रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर क्या होगा, ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूले में फिट हो रहा है, तो ये रूट टू का स्क्वायर प्लस वन का square plus two into root two into one divided by root two का स्क्वायर हो गया टू माइनस वन का स्क्वायर हो गया वन, ठीक है। तो रूट टू का स्क्वायर, तो रूट और स्क्वायर कैंसिल, ये आ गया two plus one plus two root two और divided by two minus one हो गया वन।
तो ये मिल गया हमें x का वैल्यू, तो ये सिंप्लीफाई होके क्या आ गया, two plus one three plus two root two divided by में वन, तो वन लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है हमें। तो ये x का वैल्यू देखो, अभी यहाँ पे क्या था, जो ओरिजिनल गिवन वैल्यू था, x का वैल्यू फ्रैक्शन के फॉर्म में था, अब x का वैल्यू देखो रैशनलाइज होके एकदम सिंपल हो गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से हम y के वैल्यू को भी रैशनलाइज कर लेते हैं। तो y का वैल्यू दिया हुआ है root two minus one by root two plus one, तो इसको यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में प्लस का साइन है, तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर लो, माइनस करके तो हो जाएगा root two minus one by root two minus one से हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो y का क्या वैल्यू हो गया, अब देखो न्यूमरेटर न्यूमरेटर मल्टीप्लाई हो गया, तो ये हो गया रूट टू माइनस वन का होल स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में फिर से फॉर्मूला फिट हो गया a plus B और a minus B का, तो ये हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो y का वैल्यू यहाँ से आ गया। न्यूमरेटर में देखो a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला फिट हो रहा है, तो ये हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर प्लस वन का square minus two into root two into one और डिवाइडेड बाई रूट टू का स्क्वायर टू माइनस वन का स्क्वायर वन। तो y का क्या वैल्यू आ गया, रूट टू का square two plus one minus two root two, तो और डिनोमिनेटर में हो गया one, two minus one one, तो वन लिखने का आगे ज़रूरत नहीं है हमें, तो two plus one three minus two root two by one. तो ये देखो y का भी वैल्यू आ गया सिंपल फॉर्म में, x का वैल्यू आ गया three plus two root two और y का वैल्यू आ गया three minus two root two. अब हमें x square plus y square plus x y चाहिए। अभी भी देखो x का जो वैल्यू है वो दो टर्म में है, बाइनोमियल है। अगर अभी भी हम x के वैल्यू को डायरेक्ट अगर हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो अभी भी हमें क्या करना होगा, उसका स्क्वायर करना होगा, तो अभी फिर वो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा। तो देखो हम क्या करेंगे, क्या करके हम लोग इसको बचा सकते हैं। Now x square plus y square plus x y है, तो आपको देखो a plus B का होल स्क्वायर उल्टा सोचो, कहीं भी हमें a प्लस बी का होल स्क्वायर दिखता है तो हम लोग तुरंत उसके बदले लिख लेते हैं a square plus b square plus two a b. तो कहीं पे अगर हमें ऐसा दिखाई देगा a square plus b square plus two a b, तो उसके बदले हम लोग ये चीज़ लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। उल्टा भी लिख सकते हैं, लेकिन उल्टा लिखने के लिए क्या होना चाहिए, a square plus b square plus two a b, इतना अगर एज इट इज़ हमें दिखाई देगा तब हम ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ हमें मिलता जुलता दिख रहा है, x square plus y square, अगर प्लस टू एक्स वाई यहाँ पे टू मिसिंग है, अगर टू रहता तो हम लोग इसको एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर लिख सकते थे। तो क्या करें, थोड़ा सा एडजस्टमेंट हम अपने से भी कर सकते हैं। X square plus y square plus x y है, अगर एक बार एक्स वाई और आ जाए तो काम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, अपने से एक बार प्लस एक्स वाई कर दिए और माइनस एक्स वाई कर दिए, तो इससे ओवरऑल तो कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन हमारा काम आसान हो जाएगा।
तो यहाँ पे हमने अपने तरफ से एक बार एक्स वाई को ऐड कर दिया और एक्स वाई को माइनस किया, तो इससे क्या हुआ, ये x square plus y square plus ये एक्स वाई और एक्स वाई मिलके बन गया two x y minus x y. तो अब देखो इन तीनों को एक साथ देखो, फॉर्मूला कंप्लीट हो गया ना, जो फॉर्मूला मिसिंग था। आगे चल के हम फैक्टराइजेशन में ये चीज़ खूब पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा हमें पढ़ना है कि कहीं पे जैसे फॉर्मूला इनकम्प्लीट है तो अपने से कुछ उसमें जोड़ के या कुछ सब्ट्रैक्ट करके हम लोग फॉर्मूला कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी क्या हो जाएगा, x प्लस वाई का होल स्क्वायर हो गया माइनस एक्स वाई। तो अब देखो, अब अगर हम यहाँ पे x और y का वैल्यू पुट करेंगे ना तो हमारा काम आसान हो जाएगा। x का वैल्यू था three plus two root two, तो x के प्लेस पे लिख दो three plus two root two plus y plus y, तो y के प्लेस में लिख दो three minus two root two और पूरे का whole square minus x y. तो x का वैल्यू क्या है, three plus two root two into y, into है यहाँ पे, तो मैं यहाँ जगह कम है नीचे लिख रहा हूँ, इंटू है साथ में, इंटू वाई, वाई का वैल्यू है three minus two root two, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, इस ब्रैकेट के अंदर में plus two root two minus two root two तो आपस में ही कैंसिल हो गया, क्या बच गया three plus three six, six का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स माइनस ये दो, ये दोनों ब्रैकेट आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा three plus two root two और three minus two root two. तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये भी फॉर्मूला फिट हो रहा है, a plus b a minus b, तो दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करना काफ़ी ईजी है। ये हो गया थर्टी सिक्स, माइनस का साइन तो रहने दो बाहर में, ये a plus b a minus b, तो ए का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर माइनस टू रूट टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब हमारा फाइनल आंसर आने वाला है, तो हम इसको यहाँ लिख लेते हैं, देखते हैं कहाँ कुछ इरेज करना पड़ेगा। तो अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे थर्टी सिक्स माइनस थ्री का स्क्वायर तो हो गया नाइन माइनस टू रूट टू का होल स्क्वायर, तो देखो टू रूट टू का होल स्क्वायर का मतलब two root two into two root two, तो टू टू जा फोर और root two into root two बन गया टू, फोर टू जा एट, तो इसका वैल्यू आ गया एट। तो ये हो गया thirty six minus nine minus eight क्या हो जाएगा वन, और थर्टी सिक्स माइनस वन ये आ जाएगा थर्टी फाइव। तो हमारा आंसर आ गया इसका थर्टी फाइव। जो इसका वैल्यू हमें फाइंड करना था, find the value of this, तो इसका वैल्यू इज थर्टी फाइव, ठीक है। तो हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट, देखते हैं आंसर सही आया कि नहीं हमारा। तो हाँ बिल्कुल सही है हमारा आंसर फिफ्टीन। इसके बाद दो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट टू क्वेश्चन जो है सिक्सटीन और सेवनटीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और इन दोनों क्वेश्चन को हम दो तरीके से करेंगे, तो इसमें भी टाइम लगने वाला है।
तो ये देखो क्वेश्चन नंबर 16 काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। इसमें क्या दिया हुआ है, एक्सप्रेस दिया हुआ है three divided by root three minus root two plus root five, express this with rational denominator. With rational denominator का मतलब क्या हुआ, अभी देखो जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, इरेशनल है। बोल रहा है कि उसको रैशनल में कन्वर्ट करो। रैशनल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, रैशनलाइज करके। तो एक तरीके से ये Rationalization का क्वेश्चन है। लेकिन अभी तक हमने जितने भी Rationalization के क्वेश्चन पढ़े, डिनोमिनेटर में सब दो पार्ट होता था, कुछ इस टाइप से root three plus root five, root three minus root two. लेकिन इस बार क्या है, डिनोमिनेटर में तीन पार्ट है और तीनों पे रूट लगा हुआ है। तो कैसे करेंगे, देखो हमने क्या पढ़ा था डिनोमिनेटर रैशनलाइज करते वक्त, जैसे इस टाइप का क्वेश्चन हमें मिलता था, मान लो two upon root three minus root seven है, तो हम क्या बोलते थे कि बीच में माइनस साइन है तो इसको क्या करो, root three plus root seven से मल्टीप्लाई कर दो। तो अब बोलोगे यहाँ पे तो तीन टर्म है तो इसको कैसे डिसाइड करेंगे, किसका साइन चेंज करेंगे, कैसे करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इस तीन टर्म में से किसी दो टर्म को एक सिंगल टर्म की तरह ले लो। जैसे यहाँ पे तीन टर्म है ना, तो या तो इन दोनों टर्म को एक साथ एक सिंगल कंसीडर करो, या इन दोनों टर्म को एक सिंगल कंसीडर करो, या इन दोनों टर्म को एक सिंगल कंसीडर कर लो। तीन टर्म रहे चाहे दस टर्म रहे, ठीक है, हमें उसको टोटल दो ग्रुप में बांटना पड़ेगा, ठीक है। जितने भी टर्म है उसका दो ग्रुप बना लो। तो हम यहाँ पे टोटल तीन टर्म है तो दो ग्रुप कैसे बनाए, तो किसी एक ग्रुप में दो टर्म को लेना होगा और किसी एक ग्रुप में एक टर्म को लेना होगा। अगर मान लो चार टर्म रहते तो हम दो दो का ग्रुप बना लेते तो लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, किसी एक ग्रुप में दो को ले लेंगे। तो हम ऐसा करते हैं, इसको three upon root three minus root two को तो एक सिंगल टर्म की तरह इन दोनों को एक साथ कंसिडर करो, प्लस रूट फाइव। तो इस तरीके से देखो ये ए प्लस बी लिखा हुआ है, तो अब इस साइन को हम चेंज कर देंगे, प्लस के जगह माइनस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। कोई फर्क नहीं पड़ता है कोई सा भी, जैसे हमने इन दोनों को एक साथ लिया, आप इन दोनों को भी एक साथ लेके बना सकते हो। अगला हम वही करने वाले हैं। पहले हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को एक साथ लेके आपको बना के दिखा रहे हैं, हमारा जो आंसर आ रहा है। फिर अगले स्टेप में इन दोनों को हम एक साथ लेके बनाएंगे, हमारे आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, कि डिपेंड करता है कि अगर आपने पेयरिंग सही की है तो आपका कम स्टेप में काम हो जाएगा, और अगर पेयरिंग सही नहीं बनाया तो वही क्वेश्चन जो <clears throat> पाँच स्टेप में बन सकता था वो दस स्टेप भी हो सकता है। तो ये अभी हम देखेंगे तो पूरा आपका कंसेप्ट बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो को बीच में स्किप मत करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। <clears throat> तो अब देखो हमने क्या किया, इन दोनों टर्म को एक साथ एक सिंगल टर्म मान लिया। तो अब हम क्या करेंगे Rationalization के लिए, three upon root three minus root two plus root five into किससे करेंगे, root three minus root two. इस साइन को चेंज नहीं करेंगे, ये तो पूरा एक सिंगल टर्म है, ये प्लस इस साइन को चेंज करेंगे, इस प्लस को कर देंगे हम minus root five divided by root three minus root two, ये तो पूरा माइनस रूट फाइव जो भी रहता है प्लस है तो ऊपर नीचे माइनस से मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है यहाँ तक। अब देखो न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से, तो थ्री इंटू दिस पूरा, तो क्या हो गया three into root three minus root two minus root five और डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर में देखो हमेशा की तरह इस बार भी फॉर्मूला फिट हो रहा है a minus b a plus b का। इस पूरे को हम एक सिंगल टर्म की तरह देख रहे हैं, तो समझो ये पूरा लिखा हुआ है x plus root five x minus root five, तो क्या हो जाएगा root three minus root two का whole square minus root five का होल स्क्वायर। अगर आपका बेसिक्स क्लियर है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इस क्वेश्चन में, और अगर बेसिक क्लियर नहीं है और खाली आप वीडियो आगे बढ़ते जा रहे हो तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, थ्री ब्रैकेट में है root three minus root two minus root five और यहाँ डिनोमिनेटर में क्या हुआ ए माइनस बी का होल स्क्वायर। चलो इसको हम इधर लिख लेते हैं। इस स्टेप के बाद ये वाला न्यूमरेटर तो एज इट इज है, थ्री ब्रैकेट में root three minus root two minus root five और डिनोमिनेटर में क्या हुआ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा रूट थ्री का whole square plus root two का whole square minus two into root three into root two, ठीक है, और ये माइनस रूट फाइव का होल स्क्वायर, तो ये तो फाइव बन जाएगा। न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं हुआ, एज इट इज है three root three minus root two minus root five divided by denominator में देखो रूट थ्री का स्क्वायर बन गया थ्री, रूट टू का स्क्वायर हो गया two minus two root six और माइनस फाइव, तो ये क्या हो गया three plus two five, five minus five क्या हो गया जीरो, खत्म हो गया ये वाला पार्ट, तो सिर्फ क्या बच गया थ्री ब्रैकेट में आ गया root three minus root two minus root five और three plus two five, five minus five खत्म हो गया, तो सिर्फ क्या बच गया माइनस टू रूट सिक्स। तो अभी हमारा पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। Rationalization का मतलब क्या होता है, डिनोमिनेटर से रूट को पूरी तरीके से हटा देना। तो रूट अभी पूरी तरीके से नहीं हटाया, अभी भी यहाँ रूट सिक्स है हमें दिख रहा है। तो अब ये रूट सिक्स कैसे हटेगा, अगर यहाँ इसको एक रूट सिक्स और मिल जाए तो ये रूट सिक्स रूट सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ये रूट खत्म हो जाएगा। तो अब हम आगे फिर से करेंगे थ्री ब्रैकेट में root three minus root two minus root five upon minus two root six into numerator और डिनोमिनेटर हम दोनों को सिर्फ रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आएगा three into root six, three root six और ये पूरा bracket as it is root three minus root two minus root five और बाई माइनस टू और root six into root six क्या हो जाएगा सिक्स। तो डिनोमिनेटर में क्या हो गया माइनस ट्वेल्व, चाहे इस थ्री से कट कर दो, थ्री टू जा सिक्स, तो डिनोमिनेटर में आ गया माइनस फोर।
तो रूट सिक्स और ये हो गया root three minus root two minus root five, denominator में हो गया minus two into two minus four बच गया। तो माइनस के साइन को या तो हम ऊपर न्यूमरेटर में शिफ्ट कर दें, तो पहले रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो, तो root six into root three ये हो गया root eighteen minus root twelve minus root thirty, root six into root five root thirty by minus four. तो ये माइनस का साइन ऊपर चला जाएगा, तो ये हो गया माइनस रूट अट्ठारह प्लस रूट बारह plus root thirty by four. देखो इस रूट में से किसी में से कुछ बाहर निकल सकता है क्या? एटीन में एटीन को क्या हम लोग लिख सकते हैं, एटीन को three into three nine into two eighteen. तो रूट एटीन के अंदर क्या है, थ्री दो बार है, तो एक बार अगर हम थ्री को बाहर निकाल लें तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री रूट टू हो गया, प्लस ट्वेल्व का मतलब क्या होता है, two into two four into three twelve. तो ट्वेल्व के अंदर दो टू छुपा हुआ है, तो अगर इसमें से एक टू बाहर निकाल लें हम तो टू अंदर में रूट थ्री बच जाएगा, रूट थर्टी से कुछ भी बाहर नहीं आ सकता, ये एज इट इज़ रहेगा बाई फोर। तो ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो इसको हम रीअरेंज करके लिख लेते हैं। जनरली हम लोग माइनस वाले को बाद में लिखते हैं, या ऐसे भी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है, या ऐसे लिख लो two root three plus root thirty minus three root two divided by में फोर, ये हमारा आंसर आ गया। इसको आप एक बार नोट कर लो, ठीक है, कॉपी में लिख लो। और अभी हम इसी सेम क्वेश्चन को दूसरे मेथड से सॉल्व करते हैं। दूसरा मेथड वही रहेगा, मेथड कोई दूसरा नहीं है, बस हम यहाँ पे पेयरिंग अलग करेंगे और देखते हैं उससे भी सेम आता है कि नहीं। सेम आएगा लेकिन वो काफ़ी लेंदी हो जाएगा, जितने कम स्टेप में ये हो गया वो इसका डबल स्टेप सॉल्व होगा, ठीक है। करके देखते हैं तब आपको पूरा क्लियर होगा। आप इसको लिख लो और हम देखते हैं हमारा आंसर सही आया है कि नहीं है, हम भी चेक कर लेते हैं। हाँ भाई टू रूट थ्री है, ठीक है, टू रूट थ्री है प्लस रूट थर्टी है माइनस थ्री रूट टू है बाई फोर, ठीक है, हमारा आंसर सही है। अब इसको हम सॉल्व कर रहे हैं, पेयरिंग यहाँ पे चेंज करेंगे। अब क्या करेंगे, हम एक बार इन दोनों को एक साथ में ले लेते हैं। ये इतने कम स्टेप में क्यों बन गया देखो, क्योंकि यहाँ पे थ्री प्लस टू फाइव और यहाँ भी था फाइव, तो जब इनका यहाँ पे फॉर्मूला ब्रेक किए ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इससे क्या बाहर निकला, थ्री प्लस टू फाइव बना और ये भी फाइव, तो फाइव फाइव कट के ख़त्म हो गया, तो इसीलिए कम स्टेप में सॉल्व हो गया। अगर पेयरिंग गड़बड़ हो जाता, देखो करने से समझ में आएगा, देखो इसको छोड़ देते हैं हम आंसर को यहीं पे। देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इस बार इन दोनों टर्म को एक साथ ले लेते हैं, ठीक है, three upon root three minus इन दोनों को एक साथ हम यहीं पे ब्रैकेट डालना चाहते हैं। जैसे पिछले बार हमने यहाँ ब्रैकेट डाल दिया था, इस बार यहाँ ब्रैकेट डालना चाहते हैं, तो root two plus root five इस तरीके से अगर आप ब्रैकेट डाल रहे हो तो ये गलत कर रहे हो आप। यहाँ पे आपने क्या किया, ब्रैकेट डाल दिया, तो यहाँ पे ये साइन चेंज हो जाएगा ना। आप क्या कर रहे हो, इस ब्रैकेट के बाहर आप माइनस साइन है, तो जब भी अगर आप कुछ भी लिखा हुआ है x plus y minus z लिखा हुआ है, ठीक है, और इस <clears throat> मान लो इस तरीके से कुछ लिखा हुआ था minus x plus y minus z, और आप यहाँ पे अगर ब्रैकेट डाल रहे हो इस तरीके से, तो ये गलत है, इस तरीके से ब्रैकेट नहीं डल लग, लग, लगता है।
क्योंकि इसके x के आगे माइनस है ना, अगर सेम ये रहता x plus y minus z, x के आगे कुछ नहीं है मतलब प्लस है, तब आप ब्रैकेट डाल दो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ माइनस है और आप ब्रैकेट इस तरीके से लगा रहे हो तो ये गलत हो जाएगा। क्या करना होगा, क्या लिखा हुआ है, minus x plus y minus z लिखा हुआ है, यहाँ ब्रैकेट लगा रहे हैं माइनस, तो यानी हम क्या कर रहे हैं ब्रैकेट के आगे जब भी अगर माइनस आ जाता है तो अंदर फिर हमको, अगर हम अपने से ब्रैकेट लगा रहे हैं और ब्रैकेट लगाते वक्त अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन आ जाए तो अंदर सबका साइन चेंज करना होता है। तो अब ये क्या हो जाएगा, x minus y plus z. तो अगर इस क्वेश्चन में हम ब्रैकेट लगाना चाहते हैं तो क्वेश्चन ब्रैकेट इस तरीके से लगेगा, ठीक है। आई होप कि ये सब बेसिक्स है आप लोगों को क्लियर हो, फिर भी कुछ स्टूडेंट हो सकते हैं जिसको क्लियर नहीं हो, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे मैंने जो ब्रैकेट लगाया तो ये अंदर वाला साइन चेंज क्यों हो गया, आई होप कि क्लियर है। तो अब रैशनलाइज करते हैं, तो अब क्या है, ये एक टर्म हो गया और ये दोनों को हम एक सिंगल टर्म की तरह ले रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा देखो, three upon root three minus root two minus root five, ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई करेंगे सेम, बस यहाँ ये जो माइनस है इसको हम प्लस कर देंगे, तो root three plus root two minus root five divided by में रूट थ्री प्लस ये माइनस का sign plus root two minus root five. तो ये देखो क्या हो गया, थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, root three plus root two minus root five. इस ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन है तो ये ब्रैकेट दो तो भी ठीक है, नहीं दो तो भी ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये काम हो गया। इसके बाद देखो डिनोमिनेटर को जब मल्टीप्लाई करेंगे इसको, ये x माइनस वाई, इस पूरे को y समझो, x minus y x plus y, तो क्या हो जाएगा x square minus y square, तो ये हो गया रूट थ्री का square minus root two minus root five का होल स्क्वायर। तो अब इसके बाद थ्री ब्रैकेट में root three plus root two minus root five divided by में रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री बन गया, और माइनस रहने दो रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट फाइव का square minus two into root two into root five, ठीक है। ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b, ठीक है। अब देखो इसके बाद इधर लिखते हैं, तो न्यूमरेटर में तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, थ्री एज इट इज रहेगा, root three plus root two minus root five, और डिनोमिनेटर में देखो क्या हो गया, थ्री माइनस, इस ब्रैकेट के अंदर देखो क्या हो रहा है, ब्रैकेट के अंदर हो रहा है रूट टू का स्क्वायर, रूट टू का स्क्वायर टू बन गया, रूट फाइव का स्क्वायर प्लस फाइव बन गया, और minus two root two into root five ये हो गया root ten minus two root ten, ठीक है। देखो फिर क्या होगा इसके बाद, थ्री बाहर में है, root three plus root two minus root five और डिवाइडेड बाई में थ्री माइनस, अगर हम ब्रैकेट ओपन कर देंगे तो क्या होगा, three minus two minus five plus two root ten, तो ये हो गया three root three plus root two minus root five डिवाइडेड बाई में थ्री माइनस टू क्या हो गया, थ्री माइनस टू हो गया, थ्री माइनस टू वन और one minus five minus four plus two root ten. ठीक है, देखो पिछला वाला जो कोई पिछले तरीके से जो हमने सॉल्व किया था तो डिनोमिनेटर में एक सिर्फ रूट सिक्स के टर्म में आ गया था, ठीक है, और वो एक सिंगल टर्म था। इस बार देखो ये दो टर्म आ गया, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग थ्री ब्रैकेट में root three plus root two minus root five, और ये माइनस वाले को बाद में लिख लेते, प्लस वाले को पहले लिख लो, two root ten minus four, इसको इस तरीके से लिख लो। तो अब देखो ये आ गया। तो अब अब यहाँ से रूट टू रूट टेन कैसे हटेगा, रूट टेन को हटाने के लिए हमें क्या मल्टीप्लाई करना होगा, सिर्फ रूट टेन से मल्टीप्लाई करने से काम नहीं चलेगा इस बार। आपको ये क्वेश्चन देख के समझ में आ रहा होगा कि इसको आगे फिर से अगर रैशनलाइज करना है तो क्या करना होगा आपको, into two root ten plus four by two root ten plus four. तो अब देखो ये लेंदी हो जाएगा कि नहीं, फिर से ये पूरा हम लिखना पड़ेगा। तो अब देखो अब न्यूमरेटर न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होगा, तो पहले इसको ऐसे लिख लो थ्री इंटू ये हो गया three root three plus three root two minus three root five, एक ये ब्रैकेट और ये वाला two root ten plus four divided by में यहाँ तो फॉर्मूला फिट हो रहा है a minus b a plus b, तो ये हो गया टू रूट टेन का होल स्क्वायर माइनस फोर का होल स्क्वायर। तो इसके बाद मल्टीप्लाई करना होगा तो इरेज कर लेते हैं हम इसको इधर से और इसको भी इरेज कर लेते हैं। अब देखो three root three into two root ten, ये क्या हो जाएगा थ्री टू जा six root thirty, six root thirty. आपको सावधानी से मल्टीप्लाई करना है, एक भी मिस्टेक हुआ आपका आंसर मैच नहीं करेगा। थ्री टू जा सिक्स और root three into root ten root thirty, तो ये हो गया सिक्स रूट थर्टी। फिर थ्री रूट थ्री को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस ट्वेल्व रूट थ्री। फिर थ्री रूट टू को टू रूट टेन से, तो थ्री टू जा सिक्स प्लस सिक्स और root two into root ten ये हो गया रूट ट्वेंटी, ठीक है। और फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ फोर के साथ, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व रूट टू आ गया। और फिर three root five into two root ten, तो minus three root five into two root ten ये हो गया माइनस थ्री टू या माइनस सिक्स और root five into root ten root fifty, और फिर minus three root five into plus four तो ये हो गया माइनस ट्वेल्व रूट फाइव, ठीक है। बाई डिनोमिनेटर में टू रूट टेन का होल स्क्वायर, मतलब two root ten into two root ten, तो टू इंटू टू हो गया फोर और root ten into root ten हो गया टेन, तो फोर टेन जा फोर्टी, तो ये आ गया फोर्टी माइनस फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन।
अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे न्यूमरेटर में देखो कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, कुछ कैंसिल होता हुआ हमें नहीं दिख रहा है। देखो करेंगे तो समझ में आएगा। रूट थर्टी से तो कुछ बाहर नहीं आ सकता है, six root thirty plus twelve root three plus six root twenty है। देखो रूट ट्वेंटी का मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी को हम लोग लिखते हैं two into two four, four into five twenty. तो ट्वेंटी के अंदर दो बार टू छुपा हुआ है, तो दो टू के बदले एक टू बाहर निकल जाएगा, तो सिक्स इंटू टू हो गया, तो फिर क्या बच गया फाइव। तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से, ट्वेंटी के बदले हमने क्या रूट ट्वेंटी को क्या लिख लिया, two root five plus twelve root two, ठीक है ये आ गया, plus twelve root two minus fifty को हम लोग क्या लिख सकते हैं, five into five twenty five, twenty five into two fifty, ठीक है। तो फिफ्टी के अंदर क्या है, दो बार फाइव छुपा हुआ है, तो एक बार फाइव बाहर निकल जाएगा, माइनस सिक्स तो पहले से ही है, इंटू फाइव बाहर निकल गया और एक रूट टू अंदर रह गया, minus twelve root five divided by में फोर्टी माइनस सिक्सटीन क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और फिर ये हो गया six root thirty plus twelve root three, six two जा twelve plus twelve root five plus twelve root two minus six five जा thirty, minus thirty root two minus twelve root five divided by में ट्वेल्व। अब इसके बाद कहीं कुछ कैंसिल होता हुआ दिख रहा है अभी भी, यहाँ भी ये रूट टू वाला टर्म है, रूट टू है, इन दोनों में रूट टू दिख रहा है, ठीक है। और देखो plus twelve root five minus twelve root five, ये वाला टर्म कैंसिल हो गया, ये हो गया six root thirty plus twelve root three और प्लस ट्वेल्व माइनस थर्टी, तो ये क्या हो जाएगा थर्टी माइनस ट्वेल्व हो जाएगा eighteen, minus eighteen root two divided by में ट्वेल्व, ठीक है। और ये सिंप्लीफाई नहीं हो सकता है। अब हम इस ट्वेल्व को तीनों के नीचे अलग अलग करके लिख सकते हैं, या न्यूमरेटर में देखो पूरे न्यूमरेटर में से सिक्स कॉमन बाहर आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अगर न्यूमरेटर से सिक्स बाहर निकाल लेंगे तो क्या होगा, सिक्स बाहर निकल गया तो बचेगा root thirty plus two root three minus three root two divided by में ट्वेल्व, तो सिक्स से कट गया ये टू बार में, तो बच गया रूट थर्टी। तुम्हारा आंसर क्या आ गया root thirty by two plus, यहाँ पे ये सॉरी ट्वेंटी फोर था, ये गलती से ट्वेल्व लिखा गया, ये ट्वेंटी फोर ठीक है, तो ट्वेंटी फोर था तो सिक्स से फोर बार में कट जाएगा, तो क्या आ गया thirty root thirty by four, चाहे इसको यहीं पे छोड़ दो, root thirty plus two root three minus three root two by four. तो आप मैच करो, एक बार हम फिर से मैच कर लेते हैं आंसर सही आ रहा है कि नहीं। तो हमारा आंसर आ रहा है, ठीक है, टू रूट थ्री है माइनस थ्री रूट टू है plus root thirty by four, ठीक है। तो देखा आपने कि हमने दूसरे मेथड से किया, अगर यहाँ पे पेयरिंग सही से नहीं किए तो यही सेम क्वेश्चन जो हमने पिछले अभी जस्ट इसके पहले तरीके से किया था तो काफ़ी कम स्टेप में बन गया था और इसमें थोड़ा सा स्टेप ज़्यादा हो गया। तो आपको पेयरिंग का ध्यान रखना है कि आपको पेयरिंग सही से करो ताकि क्वेश्चन सही से आराम से बन जाए। पेयरिंग कैसे देखेंगे, कोई भी ऐसा दो नंबर देख लो जिस दो नंबर को जोड़ने पे अगर तीसरा नंबर आ रहा है तो उन दोनों नंबर को एक साथ रख लो, ठीक है, बाकी थर्ड नंबर को अलग कर दो, ठीक है। मान लो अगर इस तरीके का रहता, एक हमें रूट सेवन दिख रहा होता, एक रूट एट दिख रहा होता और एक रूट फिफ्टीन, तो सात और आठ मिलके पंद्रह होता, तो सेवन और एट वाले का हम एक पेयर बना लेते हैं और रूट फिफ्टीन को हम एक अलग पेयर में डाल देते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट, ऑलरेडी वीडियो काफ़ी लेंदी हो चुकी है, तो एक क्वेश्चन और बच गया हमारा इसके बाद। इसके बाद जो क्वेश्चन बचा हुआ है वो है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उसको भी हम दो तरीके से करेंगे, तो अगर इसी वीडियो में करेंगे तो वीडियो लेंदी हो जाएगी, इसको स्टॉप कर देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में उसको कर लेंगे उस क्वेश्चन को। तो इस वीडियो को यहीं स्टॉप कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बता देना कि आप लोग ये वीडियो कैसी लगी। जो फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी बजा लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।